दोस्तो आज जो मैं आपके साथ मुस्का लेकर आई हूँ वो पेट में भ्यंकर से भ्यंकर गैस या फिर मटापा या फिर फैटी लीवर की समस्या इन सब के लिए बहुत फायदिमन्द है मटापे के बारे में तो सबी को पता ही है मटापा बहुत खतरनाक बिमारी होती है कईयों को तो मटापा फूरे शरीर में होता है कईयों के पेट में होता है कईयों के पेट के नीचले हिस्से में होता है ये तीन जगह पर मटापा होता है मटापा कैसे खाते खाते चर्बी का रूप ले लेता है ये पता ही नहीं चलता, आज जो remedy मैं लेकर आए हूँ ये चर्बी को पिंगला देती है, मोटापे से अराम दिलाती है, गैस की समस्या को दूर करती है, दोस्तों जैसा कि आज कल महाल चल रहा है, जादतर लोगों को fatty liver की समस्या हो रही है, यह चर्बी के कारण ही होता है, क्योंके जर्य बाहर आने लगती है, नीचे से पास नहीं होती, उपर जाने की कोशिश करती है, और फिर सरदर्ध होने लगता है, इस सरदर्ध का नायावन उसका है, बहुत ही जादा शानदार है, पहले मैंने आपको ऐसी ही remedy बताई है, जिसे आपने बहुत पसंद किया है तो सबसे पहले जो हम यहाँ इस्तमाल कर रहे हैं चीज, वो है जीरा, सभी को पता है कि सब लोग जब सबजी बनाते हैं तो उसमें जीरा डालते हैं, इंडिया में जितनी भी सबजी बनाई जाती हैं, उसमें जीरा बगरा जरूर डाला जाता है, हमारे बड़े बजूर ब बनाने से सबसे पहले जीरे को लेते हैं दही में हम भुना हुआ जीरा डालते हैं दोस्तों दूसरी चीज जो हम या ले रहे हैं वो है सौफ आपको पता है कि सौफ डाइजेशन को अच्छा करती है सौफ पित को खतम करती है यानि कि एसिड को शांत करती है दोस्तों ये नुस्का बहुत ही सिंपल है इसलिए मैं आपको सिंपल सी बाशा में समझाना जाती हूँ ताकि आपको कोई जंजट ना करना पड़े इससे बनाने में किसी भी तरह कि कोई भी परिशानी ना हो सौफ ये हमारे डाइजिशन को अच्छा करती है दकार वगेरा नहीं आने देती उसको भी ये सही करती है मुगी बदबू आती है उसको भी दूर करती है आँखों की प्राब्लम है उसको भी दूर करती है माइंड को बढ़िया करती है एक्टिव करती है सिर्फ तीनों चीज़े आपने इस्तमाल करनी है तीसरी चीज जो हम यहां ले रहे हैं वो है धनिया, साबत धनिया हमने इस्तमाल करना है, कैसे फाइदा करेगा, ये इमिनिटी को मजबूत करती है तीनों जीजे, जिन लोगों के अंदर इमिनिटी पावर कमजोर है, रोगों से लड़ने की शम्ता कमजोर है, उन्हें रोग जल्दी घेर लेते हैं, इन चीजों का पानी बनाना है, इसे बच्चे, बजुर्ग, बड़े सभी ले सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है, ये तीनों मसाले, कितनी मात्रा में लेने है, कैसे बनाना है, कैसे आपने से पीना है, सबसे पहले हमने यहां एक गिलास पानी लेना ह आप जग भी ले सकते हैं, यानि यहाँ एक किलास पानी में इसलिए कह रहे हूँ, मैं आपको यहाँ एक इंसान के लिए बता रहे हूँ, इसके अंदर आधा चमबच जीरा डाल दीजिए, इसके अंदर हमने दूसरी चीज जो मिक्स करनी है, दो चमबच सौफ डाल देने हैं और एक चमबच हमने धनिया डात का जो बीज है वो डाल देना है, रात भर के लिए आप इसे ढख कर रखतीजिए, इस पानी के अंदर इन तीनों चीजों का अर्क इनका असर चला जाएगा, सुबह आपने इसे हलका सा गुनगुना करना है, चान कर इस पानी को पी लेना है सुबह खाली पेट पीना है, ध्यानक ये आप इसे बच्चों को दे सकते हैं, साथ दिन लगातार अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेगे, जो ये बचा हुआ सोफ धनिया और जीरा है, इसे उसी टाइम पानी में फिर भी गो कर रख सकते हैं, दोस्तों ये इतना असरदार होगा, इतना फाइदेमन पानी होगा, ये पानी बच्चों को दिया जाए, बजर्गों को दिया जाए, या बड़ों को दिया जाए, जिनको भी दिया जाए, डाइजेशन जिनका भी अच्छे से काम नहीं करता, ये उनके लिए काफ होगे, डाइजेशन आपका इतना बढ़िया हो जाएगा कि खाया पिया सब भाजब हो जाएगा, बहुत अच्छे से पच जाएगा, आपका मोटापा जो है जीवर के लिए ये बहुत फाइदे मन्द है, आपने इसे नॉर्मल गुन गुना ही पीना है, ध्यान रखिएगा, ठंडा नहीं पीना, मटके वाला यानि नॉर्मल इतना सा करके पी सकते हैं, ये आपकी इमिनिटी को बढ़ाने का काम करेगा, दोस्तों ये इन्फॉमेशन य अगर आपको ये जानकर ही अच्छी लगी, आपके काम किये तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर कीजिएगा, और अगर आपके कोई भी सवाल है तो जरूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा, मिलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए, stay healthy, always be happy, thank you for watching my video, okay bye!